25 जन्वरी 2023 को तेर्मा राश्ट्रे मद्दाता दिवस है इस अफसर पर भारत के प्रदियेक नागरिक को बधाई देते हुए मुझे अध्यदिक खुशी हो रही है भारत निर्वाचन आयोग की स्थापना 26 जन्वरी 1950 के एक दिन पहले 25 जन्वरी 1950 को हुई थी ये भारतिये लोगतंत्र के लिए एक असाधारान उपलब्दी वाला दिन था कहीं हम इस तारीक और इसके महत्व को भूलना जाएं इसलिए हम 25 जन्वरी को रास्तिये मद्दाता दिवस के रूप में मनाते हैं मद्दाता लोगतंत्र की रीड होते हैं यही कारण है कि आयोग ने अपना इस्थापना दिवस मद्दाताओं को समर्पित किया है हमारा देश दुनिया का सबसे बड़ा और सबसे जीवन्त लोगतंत्रिक देश है लोगतंत्र प्रतियेक भारतिये की रगों में रचा बसा हुआ है और हमारे समाजिक, भोगोलिक, सामोहिक, विवित्ता वाले देश में एलेक्टरल रोल से पोल यानि बोटर बनाने और मद्दान कराने में हम हर वियस्क नागरिक से समर्थन की अभिलाशा रखते हैं आज मैं भारत के मद्दाताओं को निर्वाचन में पूरे जोशेव मुत्सा के साथ भागीदारी करने और देश में सुतंत्र, निस्पक्ष और एथिकल निर्वाचन सुनिशित करने में यिथा संभव योगदान देते रहने के लिए धन्यवाद देता हूँ इसके लिए हम अपने मद्दाताओं के पृति किर्टग भी हैं और अभारी भी हैं भारतिये निर्वाचनों का आयाम और विस्तार दोनों ही अधबुत हैं चुनाओं का इतने बड़े स्तर पर संचालन दुनिया में अपने आप में एक मिसाल है मैं भारत की विशाल निर्वाचन मशीनरी को भी धन्यवाद देता हूँ जिसने पृतिये निर्वाचन को लगबग सिक्स सिग्मा एक्टिविटी यानि परफेक्टली पूरी साफधानी और कुशलता के साथ आयूजित किया है मैं निर्वाचन सेवाएं उपलब्द कराने में आसाधारन योगदान करने के लिए अपने लगबग दस लाख बूथ लेविल अधिकारी के पृति भी अभार व्यक्त करता हूँ मैं भारतिये निर्वाचनों के इस एत्यासिक सफर में हर कदम पर सहयोग और समर्थन के लिए सभी राजनितिक दलों को हिर्दे की गहराईयों से धन्यवाद देता हूँ उनके साथ संबाद, सहमती और आपसी सदभावना हमारे लोकतंतर में निर्वाचन प्रणाली की पहचान है अमद्दाता के बाद राजनितिक दल बड़े स्टेक होल्डर है डेमोक्रेसी को, डीप रूटेट और अलेक्शन इंटीग्रेटी को और सुदरन बनाने में उनका निरंतर सहयोग अती प्रिशन्चनिय है प्रिटीएक स्टेक होल्डर का आयोग के निस्पक्ष था और चुनाओ परिणामों की विस्वशनियता पर भरोसा ही हमारी सबसे बड़ी पूझी है निर्वाचनों को निस्पक्ष, समयबद और प्रोफेशनल तरीके से संचालित करने की अपनी कारेश हैली के कारण ही भारत निर्वाचन आयोग ने ये भरोसा हासिल किया है यही कारण है कि आयोग आज अंतरास्त्य इस्तर पर अलेक्षन मैनेश्मेंट बॉडीज यानि दूसरे देशों के निर्वाचन आयोग और अलेक्षन अथोर्टीज के साथ अलेक्षन इंटेग्रेटी समू का नित्रत्व कर रहा है भारत निर्वाचन आयोग विश्व के सभी लोकतंत्रिक देशों के लिए निर्वाचन प्रवंदन में ट्रेनिंग कोर्स भी संचालित करता है भारत में निर्वाचनों की संख्या वर्ष 1951 में लगबक 17 करोड थी जो अब बढ़कर लगबक 94 करोड हो गई है इसी प्रकार वर्ष 1952 के चुनावों में हमारा मद्दान प्रतिशत लगबक 44.8 परसेंट था जो 2019 के लोकसवा चुनावों में बढ़कर 67.40 हो गया है करीब 30 करोड निर्वाचन कैसे हैं जोनोंने 2019 के पिछले निर्वाचन में मद्दान नहीं किया था चुनावों में उनके ना भाग लेने के अलग-अलग कारण हो सकते हैं जैसे चहरी छेत्र में और युबाओं की कम भागिदारी और उत्सा अब 18 साल की उम्र पूरी होने के बाद बोटर बनने के लिए तो किसी को इंजार नहीं करना पड़ेगा क्योंकि पृतियेक तिमाई में क्वालिपाइंग डेट आती है इतना ही नहीं 17-18 वर्ष के बीच के भावी मद्दाता भी अब पहले से ही एडवांस में पंजिकरन करवा सकते हैं 18 वर्ष की आयू पूरी करते ही निर्वाचक नामावली में उनका नाम जोड़ दिया जाएगा और उनका वोटर कार्ड स्पीस पोस्ट द्वारा निर्वाचा नायूग भेज देगा हमें भावी मद्दाताओं के यानि 17-18 वर्ष के युवा मद्दाताओं भावी मद्दाताओं से लगबग 11 लाख अग्री माविदन यानि एडवांस एप्लिकेशन प्राप्त हो चुके है नए मद्दाताओं को जोड़ने के लिए स्पेशल समरी रिवीजन का प्रकाशन 5 जनवरी 2023 को कर दिया गया है इसमें युवाओं, महिलाओं, थर्ड जेंडर को शामिल करने पर विशेश ध्यान दिया गया था और इन प्रियासों के कारण अब हमारे पास हमारे वोटर लिस्ट में 18 से 19 आयूस बर के लगभग 1.43 करोड युवा मद्दाता है और प्रसनता की बात ये है कि 80 वर्षे अधिक आयू के लगभग 2 करोड मद्दाता है जिन में से 3 लाग से अधिक मद्दाता शताईउ हैं और 100 वर्षे अधिक के आयू के है और लगभग 85 लाग मद्दाता परसन्स विद डिसेबिलिटी के है और हमारे रोल में 47,500 थर्ड जेंडर मद्दाता भी है यानि 18 साल से लेकर 100 वर्षे अधिक आयू के महिलाए, PWD, थर्ड जेंडर सभी हमारे प्राउड मद्दाता है और इस तरह हमारा रोल सर्व समावेशी है यानि इंक्लूसिव है और पोलिंग को हम लगातार, इंक्लूसिव और एक्सेसेविल यानि समावेशी और सुगम बना रहे है तेरवा रास्टे मद्दाता दिवश में हम युवा और भाईवी मद्दाताओं पर विशेज ध्यान दे रहे है क्योंकि हमारे लोकतंत्र के भविश्य की बागडोर उनी के हातों में है युवा लोगों के पास आप सब जानते हैं कि एनरजी, इन्नोवेशन, क्रियेटिविटी और एक नया द्रस्टिकोन के रूप में समाज को देने के लिए बहुत कुछ है आपकी चुनावी भागेदारी से सजग नागरिक्ता और समाजिक जुम्मेदारी को बढ़ावा मिलता है आपकी चुनावी उदासिंता ने तो आपके अपने हित्मे है और नहीं देश के हित्मे है लोकतंत्र में आपका स्टेक सबसे जादा है इसलिए युवाओं को अपने बोट के महत्र यानि उसकी ताकत को कम करके नहीं आखना चाहिए मेरे युवा साथियों मद्दान एक अनुठा अनुभव होता है इसलिए इस वर्ष के रास्टे मद्दाता दिवस की थीम है बोट जैसा कुछ नहीं बोट जरूर डालेंगे हूँ मैं चाहता हूँ कि आप सभी इस थीम को अपनाएं इसमें विश्वाश करें इसे अपने दोस्तों के बीच में शेयर करें और जहां तक भी संभव हो इसे प्रदर्शित करें हैश्टेक करें और इससे भी महत्मुन है कि आप सभी को अगले चुनाओं में मद्दान के आनंद का प्रत्यक्ष अनुवव उठाना चाहिए हम आप सभी के लिए मैं भारत हूँ हम भारत के मद्दाता हैं नामा के गीत को लॉंच भी कर रहे हैं और इस गाने का लिंक 25 अनुवरी को दुपएर एक बजे के बाद आयोग की वेबसाइट और सोशल मीडिया चैनलों पर उपलब्ध होगा मुझे उम्मीद है कि आप इस गाने को पसंद करेंगे भारत निर्वाचन आयोग धन और बहुबल के दुर्पयोग पर भी अंकुष लगा कर निर्वाचन प्रितकरिया को स्वच्छ बनाने के लिए पृतिवद है हम निर्वाचन सुधारू पर लगातार काम कर रहे हैं इस ए वर्क इन प्रोग्रिस कानून को सक्ती से लागू कर रहे हैं और मद्दाताओं को उमीद वारो द्वारा उनके शपत पत्रों में जो जानकारी दी जाती है उससे अवगत करा रहे हैं यदि किसी पृतियाशी की अपराधिक पस्ट भूमी है तो उसे बोटर की जानकारी के लिए प्रकाशित करा रहे हैं उसके लिए एक एब भी बनाया है जिसका नाम है Know Your Candidate KYC और तकनीक का इस्तमाल हम मद्दाताओं की जानकारी के लिए ही नहीं पृतियाशीयों के लिए भी अधिक से अधिक कर रहे हैं चुनावों में किसी भी बुराईग नहो दुरुपयोग नहो इसके लिए हमने एक सी विजिल नाम का एब भी बनाया है यानि विजिलेंट सिटीजन आप चुनावों में दुरुपयोग की कोई भी शिकायत कर सकते हैं जिसमें हम आपका लॉंगिट्यूड और लैटिट्यूड जहां से भी आपका फोन होता है उसको कैप्चर कर लेते हैं और आपकी लोकेशन सोते जानकर हम सो मिनिट में कारवाई करते हैं साथियो बोट वह साधन है जिसके द्वारा लोग लोकतंत्र में अपनी राजनितिक संपुर्भता को प्रियोग करते हैं आज रास्टे मदाता दिवस के अफसर पर अपनी गही आस्था की पुस्टी करें मैं एक बार फिर रास्टे मदाता दिवस के अफसर पर देश के पृतियेक मदाता को हर्दिक बधाई और शुप्त कामनाई देता हूँ किर्पिया जब भी आपकी अलिजिबिलिटी हो अपना नाम इलेक्टरल रोल में जरूर जुड़वाएं सत्रे से अठारे वर्ष के हैं तो एडवांस में भी जुड़वाएं और मदान अवश्य करें क्योंकि मदान जैसा कुछ नहीं मदान जरूर करेंगे हम चाहिए